दिल्ली में आप इंडिया गेट और लाल फिला तो घूमे ही होंगे लेकिन आप जानते हैं यहां पर ऐसी जगा भी है जहां गली-गली में मसालों की खुबू आती है खारी मतलब नमकीन और बाली तो आप जानते ही होंगे लेकिन आज यहां कोई बाली नहीं है है तो बस एक लंबी सी सड़क जिसके दोनों तरफ मसाले और ड्राइफ फ्रूट्स की भरमार है खारी बाली की खासियत हैं यहां की दुकाने जो काफी सालों से चली आ रही है आईए देखते हैं यहां से आप क्या-क्या खरीज सकते हैं मेहरचंद एंसांस जोकी 1917 में स्थाफित हुई थी इसको मेरे ग्रेट ग्रेंट फादर श्री मेरचंद जी ने शिरुवात करी थी इसकी और अब मैं चौथी पुष्ट फोथ जेनरेशन को बिलॉंग करता हूँ यहां पर आपको मसालों के साथ साथ चाय की कुछ ऐसी वेराइटीज मिलेंगी जिनके बारे में आपने शायदी कभी सुना होगा जैसे की मैंगो ब्लाक टी जिसे स्मेल करते ही मैं इसे टेस्ट करने के लिए एकसाइटेड हो गई वैसे ही आपको मिलेंगी स्ट्रॉबरी टी और रोस ग्रीन टी अब चलते हैं ड्राइफूर्ट की तरफ फेस्टिवल सीजन में ड्राइफूर्ट की बहुत डिमांड होती है इसलिए ऑक्टूबर निमेंबर के आज पास ये मार्केट आपको ड्राइफूर्ट से भरा हुआ मिलेगा खारी बावली में आपको कुछ आचार की भी दुकाने मिलेंगी इन में से एक दुकान पर धरम पाजी की फोटो देखकर मैं तो एक्साइटेड हो गई कि आखिर इनके पास ऐसा क्या है सतर साल से पुरानी दुकान है हमारी हमारे यहां पर सब तरह की अचार की वेराइटी आपको मिलेगी मिक्स अचार से लेके लसन का अचार, अद्रक का, आम का अचार छे रंगना में मैं लगभग तकरीबन 33 यह से आ रहा हूँ तो अगर नेक्स टाइम आप भी दिल्ली आने का प्लान करते हैं तो चान्नी चॉप के पास मसालो की यह मार्केट जरूर एक्स्प्लोर करें